Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ये हमारे Mean Stack का तीसरा पार्ट है, ठीक है। पहले मैं इंट्रोडक्शन बताया था, दूसरे में थोड़े बेसिक चीज़ बताई थी और आज मैं बताने वाला हूँ nodejs की बेसिक APIs कैसी होती हैं, ठीक है। पहले बेसिक बताऊँगा, उसके बाद फिर मैं थर्ड पार्टी लाइब्रेरी यूज़ करूँगा जैसे express js और नोडमोन, बॉडी पार्सर, इन सारी चीज़ को यूज़ करके कंप्लीट API बनाएंगे। लेकिन जब मैं बिगनर के पर्सपेक्टिव से बात करता हूँ तो मैं कोशिश करता हूँ कि बिगनर लेवल की सारी चीज़ें बिगनर्स को पता होनी चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को आप और एडवांस बना सकते हो। बस आपको करना यह है कि अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि ऐसे रिलेटेड कंटेंट आपको मिलते रहें और बेस्ट तरीके से आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल बढ़ता रहे, ठीक है। चलो सबसे पहले तो हम ओपन कर लेते हैं अपना project in the Visual Studio Code. तो ये रहा हमारा फोल्डर। इसके अंदर मैंने दो फोल्डर बनाए थे, एक बनाया था बैक एंड, दूसरा बनाया था फ्रंट एंड। अगर पिछला वीडियो नहीं देखा तो देख लो, क्योंकि पिछले वीडियो में सारी चीज़ें मैंने कवर किया था और वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इसी वीडियो में लास्ट में आप आई बटन पे जाके आप वीडियो फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब हम आते हैं बैकएंड वाले पार्ट पे। यहाँ पर इसको ओपन करते हैं और सिंपली यहाँ पे टाइप करते हैं CMD और उसके बाद मैं टाइप करता हूँ कोड स्पेस डॉट। तो ये क्या होता है, हमारा कंप्लीट ओपन हो जाएगा विजुअल स्टूडियो कोड में। और विजुअल स्टूडियो कोड में आपको यहाँ पे अभी index.js ही दिखेगा। और पिछले वीडियो में हमने कुछ एक दो वेरिएबल लिए थे, उसे जोड़ना घटाना ये सारी चीज़ करके बताया था, एक एरे कैसे दिखता है इसमें, वो सारी चीज़ बताई थी। तो ये सारी चीज़ें पुरानी हैं और ये अननेसेसरी है, मुझे ये काम की नहीं है लगती है, लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो आपके लिए काम की है, आप ज़रूर नोट डाउन कर लें, ठीक है। चलो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। <clears throat> सबसे पहले हम बेसिक सीखने वाले हैं nodejs की API के बारे में। तो एक API बनाने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत किस चीज़ की होती है, तो सबसे पहले एक चीज़ जान लो, जब भी कोई आप API बनाओगे उसमें सबसे पहला चीज़ होता है HTTP। HTTP क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। बेसिकली आपकी इन्फॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करता है with the help of protocols. और उसके बाद ये जिस हिसाब से आप इसके कोड लिखते हो उसी हिसाब से आपको ये डेटा रिट्रीव करके देता है इन the server, और आपके बैक एंड फ्रंट एंड की कम्युनिकेशन भी मेंटेन रखता है, ठीक है। चलो सबसे पहले तो यहाँ पर आप जब भी कोई आप API बनाओगे, इसको मैं सेव कर देता हूँ और यहाँ पर ये टर्मिनल ओपन है, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं एक वेरिएबल लेता हूँ कॉन्स्ट टाइप का। कॉन्स्ट वेरिएबल यहाँ पे मैं लेता हूँ HTTP, ठीक है। और एक चीज़ जान लेना, जब आप nodejs use करते हो तो nodejs जब तक आप थर्ड पार्टी लाइब्रेरी या थर्ड पार्टी पैकेज नहीं यूज़ करते हो तब तक आप कंप्लीट कोर नोड को हिट करते हो। कोर नोड में आपका HTTP वगैरह आता है, URLs आते हैं, इन सारी चीज़ को मतलब इन सारी चीज़ को यूज़ करने के लिए आपको किसी पैकेज को इंस्टॉल करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर इसके साथ आपको डील करना है किसी डेटाबेस से या फ्रंट एंड से बैक एंड से, तब आपको ज़रूरत पड़ती है थर्ड पार्टी पैकेज की। ये चीज़ हमेशा याद रखना, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देता हूँ सिंपली रिक्वायर, ठीक है।
मैंने दिया रिक्वायर, और यहाँ पे रिक्वायर क्या करूँगा, सिंपली HTTP require करूँगा। अब देखो अभी इसमें कोई एरर नहीं आया क्योंकि सिंपल सी बात है, ये इसका कोर पार्ट है, इसके लिए हमें किसी चीज़ की थर्ड पार्टी की ज़रूरत नहीं है ही नहीं। अब उसके बाद एक और मैं वेरिएबल लेता हूँ कॉन्स्ट टाइप का ही, जिसको मैं देता हूँ सर्वर। मैं अपना सर्वर बना रहा हूँ खुद का, ठीक है। अभी देखो मैं थर्ड पार्टी लैब पैकेज नहीं इंस्टॉल किया, उसके बाद भी मैं सर्वर बना रहा हूँ। Is equal to HTTP :. Create server। देखो यहाँ पे क्रिएट सर्वर का ऑटोमेटिक ऑप्शन आ गया। अब एक चीज़ जान लो, यहाँ पे जो हमारा मतलब जो हमारा ये पूरा का पूरा node.js होता है ये असिंक्रोनियस बेस्ड है। हमेशा याद रखना, जब भी कोई पूछेगा जावास्क्रिप्ट किस टाइप का असिंक्रोनियस है एसिंक्रोनियस, तो आपको एसिंक्रोनियस बताना है, क्योंकि ये क्या करता है, डेटा का रिस्पॉन्स लेता है, डेटा का रिस्पॉन्स आपको लाएगा, फिर हिट करेगा, फिर लाएगा, फिर हिट करेगा, फिर लाएगा। कोई ऐसा नहीं है कि एक बार में ही पूरा का पूरा डेटा ला के ही रखेगा, ठीक है। तो ये असिंक्रोनियस है और इस असिंक्रोनियस के लिए भी मैं एक वीडियो आने वाली वीडियो में बीच में एक बनाऊंगा जिस पे बहुत तगड़े एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा, ठीक है। अभी आप इतना समझ लो कि ये जो node.js है हमारा असिंक्रोनियस टाइप का मतलब वर्किंग एनवायरनमेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये असिंक्रोनियस टाइप का मुझे मेथड बनाना है, इसमें मैं दिया रिक्वेस्ट, सेकंड दिया रिस्पॉन्स, ठीक है, रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स। उसके बाद इसको मैंने किया कॉल बैक, और कॉल बैक में मैं इसमें सिंपली क्या पास करूँगा, एक रिस्पॉन्स पास करूँगा, रिस्पॉन्स डॉट सेंड डेटा कर देता हूँ, और सेंड डेटा में मैं सिंपली एक मैसेज पास कराता हूँ, hello and welcome to Testy Codeiz server, ठीक है। ये एक मैंने मैसेज पास कराया सेंड डेटा का। अभी देखो रिस्पॉन्स ले लिया, रिक्वेस्ट मैंने क्या किया वो नहीं फ़र्क पड़ता, क्योंकि मैंने रिक्वेस्ट मुझे जो करना है वो मैं अभी फाइनल में डिफाइन करूँगा, नहीं तो अभी आप कंफ्यूज होगे, ठीक है। सिर्फ इतना समझो कि मैंने क्या किया, एक वेरिएबल लिया सर्वर नाम से, और ये HTTP कहाँ आया, इस HTTP से आया। HTTP के अंदर प्री डिफाइंड हमारा क्रिएट सर्वर नाम का ऑलरेडी मेथड बना बना रखा है, उस पर मैंने दो आर्गूमेंट पास किए, पहला रिक्वेस्ट दूसरा रिस्पॉन्स, और इसको कॉल बैक कराया। उसके बाद उसमें रिस्पॉन्स में जो डेटा आया उसको मैंने करा दिया hello and welcome to Testy Codeiz server, ठीक है। और उसके बाद इसको यहाँ पर टर्मिनेट कर दिया। अब इतना तो मैं कर दिया, इसे सेव कर देता हूँ। अगर अभी आप देखो मैं यहाँ करता हूँ node space index.js, जब मैं इतना लिखता हूँ तभी इसे कुछ नहीं मिला। देखो इसने कुछ रिटर्न नहीं किया, क्योंकि हमने ही कुछ रिटर्न नहीं करा, हमने कुछ अभी कहा ही नहीं कि आप क्या रिस्पॉन्स करो। जब तक मैं एक हिट रिक्वेस्ट नहीं भेजूंगा, जब तक कहूँगा नहीं कि ये करने पर तब ये चीज़ परफॉर्म हो, तब तक वो कुछ नहीं करेगा। ये अभी ये नोड हमारा समझ लिया है कोड को, बस हो गया, आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा। नोड समझ लिया, नोड ये समझ रहा है कि हाँ ये कोड लिखा है, सही लिखा है, बस, ठीक है। अब चलो, अब मैं थोड़ा सा सर्वर बनाता हूँ कि सर्वर मेरा एक पर्टिकुलर पोर्ट पे लिसन करे, मतलब वो समझे उस पर्टिकुलर पोर्ट को। जब मैं लोकल, जैसे लोकल होस्ट 4200 आप एंगुलर में करते हो तो पोर्ट समझ लेता है कि आप एंगुलर को रन कराना चाह रहे हो, तो उसके बिहाफ पे आपको क्या करता है, उसके अगेंस्ट पे आपको आउटपुट देता है। उसी तरीके से यहाँ पे भी मैं जब एक पोर्ट पर्टिकुलर हिट कराऊंगा तो उसके अगेंस्ट में जो रिप्लाई देना है उसे मैं सेट करने चल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ करना ये है, सिंपली देना है सर्वर। अब देखो, अब मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, ध्यान देना। अब मैं इसको यूज़ किया सर्वर डॉट, और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे अब इससे रिलेट, इस सर्वर के अंदर जो जो प्रॉपर्टी होगी उससे रिलेटेड सारे यहाँ सजेशंस आ गए। तो मैंने यहाँ दिया लिसन। क्या लिसन करो, एक काम करो, इस पर आप लिसन करो 4000 पोर्ट, ठीक है। ये 4000 एक पोर्ट है, इसको लिसन करो। उसके बाद यहाँ पर एक कॉल बैक के थ्रू हमें वन सेकेंड, यहाँ पर एक कॉल बैक के थ्रू हमें एक रिस्पॉन्स दो, और वो रिस्पॉन्स ये होना चाहिए console.log, और यहाँ पे क्या होना चाहिए, server is running on port number 4000, ठीक है। अब मैंने इसको सेव करा। अब अगर इसी चीज़ को मैं यहाँ पे रन कराऊंगा, जैसे मैं इंटर किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं आउटपुट देने लगा server is running on port number. और मुझे इतना लिखते ही ये हमें ब्राउज़र पे एक्सेसिबिलिटी के प्रोवाइड किया है कि यहाँ से इसके थ्रू अब मैं ब्राउज़र पे भी इसको मैं एक्सेस कर सकता हूँ कि इसका रिस्पॉन्स क्या होगा। अगर आपको देखना है तो आप ब्राउज़र पे आओ और सिंपली लिखो लोकल होस्ट 4000, एंटर कर दिया। अभी देखो यहाँ पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। अच्छा ठीक है, ओके। तो यहाँ पे इसको कनेक्टिविटी बनाने के लिए, अभी इसी चीज़ को मैंने बोला ना कि इसकी कनेक्टिविटी बनाने के लिए ये क्या करेगा, ये अगर इसको ब्राउज़र पे आपको रेंडर कराना है तो उसके लिए आपको URL fetch करना पड़ेगा, ठीक है। अब हम URL fetch करके करेंगे तो अभी देखो इसका रिस्पॉन्स हमें मिलेगा प्रॉपर। अब एक काम करते हैं, यहीं पे हम एक और इंपोर्ट कराते हैं, रिक्वायर कराते हैं। आ जाते हैं टॉप पर और यहाँ देते हैं const URL is equal to require, और यहाँ पे सिंपली क्या पास करेंगे, URL। मतलब अब मैं URL को भी हिट कराना चाहता हूँ, ठीक है। अब जब URL की हिट कराऊंगा तो कैसे कराऊंगा वो समझना। हमने एक यहाँ पर क्रिएट सर्वर किया, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, ठीक है। अब हम इसी के अंदर आते हैं, यहाँ पर लेते हैं कॉन्स्ट वेरिएबल और इसके अंदर लेंगे पार्स URL।
Parse URL is equal to URL, देखो ऑटोमेटिकली ये डार्क हो गया, ठीक है। URL dot, अब देखो यहाँ पे आ गया ना, अब यहाँ पे इसके सारे पैकेजेस आ जाएंगे, ठीक है। मैंने किया पार्स और इसके अंदर मैंने किया request dot URL, ठीक है। रिक्वेस्ट डॉट URL जो भी हो वो यहाँ पर उसकी प्रॉपर्टी है, दूसरा आर्गूमेंट हमारा होगा ट्रू। जब ये ट्रू हो जाए उस केस में वन सेकेंड, यहाँ पर टर्मिनेट करना है हमें। अब हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं if condition देंगे, अगर हमारा parse URL dot path name is equal equal symbol single slash है, ठीक है। सेव कर देता हूँ, इतना ही रखता हूँ अभी, ठीक है। और यहाँ पर आपको सेंड डेटा की ज़रूरत ही नहीं है वैसे, यहाँ पर रिस्पॉन्स एंड होता है, तो बेसिकली हम इसको देते हैं रिस्पॉन्स एंड, ठीक है। सेव करते हैं और अब इसको हम यहाँ पे हिट कराते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम हिट कराते हैं तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे hello and welcome to Testy Codeiz server आ गया, ठीक है। तो ब्राउज़र को बताने के लिए ये सारी चीज़ें ज़रूरी है कि आप अगर उसके URL basis पे काम करोगे तो आपको URL basis पे रिटर्न कराएगा डेटा, और अगर आप कोर पार्ट को हिट करोगे तो कोर पार्ट पे देखो अभी इससे पहले मैंने किया तो यहाँ पे API मेरी क्रैश हो गई, यहाँ पे आप देख सकते हो API crash हुई थी, ठीक है। इसी को बोलते हैं API crash होना। लोग बोलते हैं ना कि ये क्या होता है, API crash किसे कहते हैं, तो API crash basically इसको ही बोलते हैं, समझ गए। और अब इसके बिहाफ पे हम यहाँ पे सारी चीज़ें हैंडल कर सकते हैं। अब अपने राउट्स को आप देना चाहो, अगर मान लो आपको लगता है कि नहीं मुझे कुछ और भी पास कराना है, कॉपी करो, मैं सिंपली यहाँ इतना कॉपी किया, एक सेकेंड, एक करली ब्रैकेट ओपन, इसको ब्लॉक में कर देता हूँ ना, तो जिससे कि मल्टीपल कंडीशन में पास कर सकता हूँ यहाँ पे। अब मैं इसको सिंपली यहाँ से कॉपी करूँगा और इसी पे मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे देता हूँ एलसिप, एलसिप पे दिया और मैंने यहाँ पे दिया होम। अब देखना आप एक चीज़ समय welcome to hello and welcome to home page लिख देता हूँ। अब समझना, यहाँ पे मैंने रन कराया, अब एक बार इसे मुझे फिर से रन कराना पड़ेगा, इसे बार बार रन ही कराना पड़ेगा, ठीक है आपको। तो यहाँ पे आता हूँ, अब मैं अगर इसी को हिट करता हूँ तो क्या अभी वही है। अगर इन केस में फॉरवर्ड स्लैश लिखा होम, इंटर किया, अभी देखो चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। अब देखो ये रन हो रहा है, और एक सेकेंड, यहाँ पे भी अभी रिस्पॉन्स बंदी है, इसको मैं करता हूँ कॉपी, अगेन इसे रन कराया, अब इस पर देख आओगे और अब अगेन अगर आप इसको हिट कराओगे तो आपको इसको रिस्पॉन्स मिल जाएगा आपके अकॉर्डिंगली, ठीक है। आपके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स कैसे मिलेगा अभी बताते हैं, एक सेकेंड, I think यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, एल्स if, ठीक है, मैंने दिया, ठीक है, अच्छा एल्स /होम, ओहो इसीलिए तो नहीं आ रहा ना, यहाँ पर आप कैपिटल से होम लिखोगे अब आ जाएगा, ठीक है, hello and welcome to home page. तो इस तरीके से आप अपने डेटा को मैनेज कर सकते हो। ये एक कोर तरीके का बेसिक पार्ट है जो कि आपको नॉलेज होना ज़रूरी था। मतलब इस ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा आना चाहिए, क्योंकि हमें काम करना है एपीआई पे, तो एपीआई के लिए हम थर्ड पार्टी पैकेज ही यूज़ करेंगे, like express js, body parser and ये सारी चीज़, नोड मोन वगैरह यूज़ करेंगे। तो वो सारी चीज़ हम स्टार्ट करेंगे, पैकेजेस इंस्टॉलेशन वगैरह स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में बस इतना ही। मुझे मेन चीज़ अपने एपीआई का बेसिक चीज़ें आपको समझाना था, इसलिए मैंने ये चीज़ें बताया। तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है आने वाली पूरी की पूरी वीडियो, ठीक है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care. कोई डाउट हो तो बिना झिझक कमेंट करना, मैं आपको रिप्लाई दूंगा, थोड़ा देर से सही पर आपको रिप्लाई दूंगा, आपको आंसर मिलेगा।